मैंने अपनी देश की मिट्टी भारत को कैसे वर्णन किया है मैं आपको बताती हूँ कि जो वेदों का ग्रंथालय है, जो वेदों का ग्रंथालय है, मस्तक पर स्वयं हिमालय है। जो वेदों का ग्रंथालय है, मस्तक पर स्वयं हिमालय है, जहां हवा प्रेम की बहती है और अतिथि देव है कहती है। संस्कृति जिसका परिधान बनी, अपनों से जिसकी पहचान बनी। संस्कृति जिसका परिधान बनी, अपनों से जिसकी पहचान बनी। जहां भाषाओं का मेला है और शेरों से जिसने खेला है। जो अखंड है अभेद्य है, जो अखंड है अभेद्य है और सागर सा लहराता है, ये भारत खंड कहलाता है, ये भारत खंड कहलाता है। यहाँ राम का भी जन्म हुआ है और यहाँ कृष्ण का भी। तो मैंने ऐसे लिखा है कि जहां जन्म हुआ है राघव का, जहां जन्म हुआ है राघव का और चक्र चला है माधव का, तपोभूमि में तप कर कर के ब्रह्म मिले हैं जप कर कर के। संतान दिया जिस माता ने, उस माँ के आंसू धोने हैं। बलिदानी बेटे को जाकर, जो बलिदानी बेटी बेटे सरहद पे लड़ रहे हैं उनको कह रहे हैं कि जो बलिदानी बेटे को जाकर सुमन प्रेम के देने हैं। घाव लगे जब दुश्मन को तो उसको भी सहलाता है। हमारा भारत ऐसा ऐसा है कि जो यहाँ पे सैनिक यहाँ पे रहते, बाहर के देश के सैनिक रहते, वो भी, उनको भी जगह हमारा भारत देता है। तो मैंने ऐसे लिखा है कि घाव लगे जब दुश्मन को तो ये उसको भी सहलाता है, ये भारत खंड कहलाता है, ये भारत खंड कहलाता है। Thank you, thank you. भू से लेकर व्योम जहां तक, भू मतलब समझते हैं धरती और व्योम मतलब आकाश, तो भू से लेकर व्योम जहां पर शौर्य शौर्य ही गाता है। दुनिया में सबसे ऊंचा होकर भारत का ध्वज लहराता है, भारत का ध्वज लहराता है। बंसी के तान से लेकर यहाँ अर्जुन के बाण की कहानी है, बंसी के तान से लेकर अर्जुन के बाण की कहानी है। गाथा है यहाँ गौरव की, त्याग की यहाँ निशानी है, त्याग की यहाँ निशानी है। जब जब पाप का शाप लगा, जब जब पाप का शाप लगा, धर्म यही दिखलाता है। कृष्ण कृष्ण धर्म दिखलाएं, सबको याद होना चाहिए कि जब जब पाप का शाप लगा, धर्म यही दिखलाता है, ये भारत खंड कहलाता है, ये भारत खंड कहलाता है। और मैं अपने पोयम को विराम करूंगी चार पंक्तियों से, जो कि एक बहुत अच्छे राइटर अनुकृत अग्रवाल की है। अगर वो सुन रहे होंगे तो बहुत खुश हो जाएंगे कि वो उन्होंने इतनी अच्छी चार लाइन लिखी है। और मुझे अभी भारत का बात करी हूँ तो ये चार लाइन याद आती है कि हिमालय बने प्रेरणा मेरी, हिमालय बने प्रेरणा मेरी और मुक्ति के लिए गंगा हो। जब जब मुझको जन्म मिले पहचान वही तिरंगा हो, पहचान वही तिरंगा। Thank you.